नमस्कार शालिनी प्लस बात्मी पत्रा मदे में सुनिला प्लस स्वागत करतो बात्मी पत्रा चे सुर्वतिला पावे आध हेडलाइंस पंतप्रदान नरेंद्रमुदी याननी केले सरदार वल्लप भाई पटलियांचा फुतले चे लोकार पन केरल चा सब्रेमाला मंदिरा मदे महिलान ना प्रवेश जिल्यान अंतर केरल पूलिसांचा महत्वाचा निर्ने दर्शना सठी गर्दी होतासले ने आधुनिक तंत्रत न्यानाचा वापर करना अधूलिसांगर आरक्षन अभाबत सरकार्चे फस्वे धोरन धन्गर शमाजेतील महिलान चा आरोप तोला पुरत केले आनोखे अंधुलन प्रेम्य प्रकर्णातुन तरुनाचे आपहरन करून केले हच्चा पैठन मदिल धक्कादाय घटना आनी ठी ठीकाने सर्दार वल्लब भाई पटेली यांची जयानची उत्साहाथ साजरी पैठन प्रदार वल्लब भाई पटेली यांची आज जयानची आए याच्चा आउचित्त सादून देशाचे पंतप्रदान नरेंद्र मोधी यांची भुवे पुतल्याचे आज लोकारपन केले हच्चा पैठना आहे लोकारपन सोड़ा साथी भव्य तयारी करना आताली होती पंतप्रदान मोधी यांचा हसते दहावास्ता या पुतल्याचे लोकारपन करना आताली आहे दूसरी कडे दिल्ली मधे गुरुह मंत्री राजनात सिंग याननी रन फोर यूनिटीला हिर्वाज हिंडा दाखावला या अधी राष्ट्रपती रामनात को विंद उपर राष्ट्रपती वयंकई या नाईडू आणी गुरुह मंत्री राजनात सिंग याननी सरदार पटेल सवकात सरदार वल्लब भाई पटेल यानना श्रद्धान जली वाहिली देशाचे पहिले गुरुह मंत्री सरदार वल्लब भाईप टेलियांची जयनती देश राष्ट्य एकता दिवसमणू साजरा करता है ब्यूरो रिपोर्ट शालीनी प्लस मुंबई मंदीर परिसरा थोनारी श्रद्धालूंची गर्दी आणि है एकंदर वातावरन पहाता केरल पूलिसानी मंगलवारी डिजिटाइस्ट क्राउड मैनेजमेंट सिस्टिमची सुर्वात करना रसलेच जाहिर केला है यांदाचा वर्शीच ही अंत्रना लागु होना रहे या सेवे अंतर गज श्रद्धालू शबरीमला मंदीराला भेट देना साथी ची तारी खानी वेल निवडू शकना रहेत शबरीमला.com या संकेत स्थलावर तेनना वेल आणि तारीक आरक्षित करता येना रहे दर्शना साथी चीवे ठरवना सोबत अच निलककलते पंबा परियंत चा बस प्रवासा साथी चा तिकिताच आरक्षित केलान अंतर ते पुडचे अठे चाई स्थासन साथी वैधराना रहे पोलीस अंतरनां कडून विचारात असनार्या या अंतरने मूले येत्या कालात शबरी मला मंदीर परिसरात होनार्या गर्दी चा व्यवस्था पनात काही हादभार लागनार का हे पाहन महत्वाच ठरना रहे ब्यूरो रिपोर्ट शालिनी प्लस मुंबई दंगर आरक्षना बाबत फस्वे धोरन राबावनेचा आरोपकरत राज्य सरकार चा विरोधात अनोक्य पद्धते ने बालाज धुजोरे गान्यातू निशेत करने ताला यावली दंगर समाजातील महिलाने मोठा संखे ने उपस्तिती दर्शेवली शासनाने राज्य घटने प्रमाणे धंगर समाजाला स्टी चे प्रमाणपतर लागू करावे आणी समाजाला समविधानाने दिलेला अधिकार द्यावा आणी OBC समाजाची जनगणना करावी या सह इतर मागणयां चाथी धनगर समाजातील महिलानी पालाना अंदोलन केले आहे मुख्यमंत्री देवेंद्र फट्नवीस याननी 2014 रोजी पहिलाच कैबिनेट मधे आरक्षनाचा निर्ने गेऊ असे आश्वासन देऊ नहीं कोंट्याच प्रकारची सरकार तरफे प्रहतन धनगर समाजाला आरक्षना बाबत जालेचे दिसत नहीं याचकारणाने बाला जोजोरे यागानातून उपहासात मक निशेधार्था अंदोलन करून धनगर समाजातीर महिराननी सरकारला जोपवनाचा इशारा दिला हे 2021 ला केंदराणी राज्याचा निवडनुका लागना राहेत त्या मुले आता राजकारणा साथ ही मागिल सरकार प्रमाणे याही सरकारने धनगर समाजाला भावनिक तेवर स्वार करून मतदान लाटनेचे शडियंत्र केलाचे दिसुनाल्याने सरकारणा निशेधार थाहे आंदोरन करना तालाचे करांती सेनेचा संस्थापक कल्यानी वाग मोडे यानी सांगितला हे आणि तिते 31 जुलेदोन अजर्ट चाउदारोजी आच्चे मुख्यमंत्री आणि त्या वेस्चे भाजयब्चे प्रदेशात देख्ष यान्नी येवन जी आश्वासंदिले कि पढिलाच क्याबिनेट मदे आमी धनगर आरक्षन लागू करू त्याचे अम्मल बजावनी आई करन डॉक्टर बाबा साहे बंबेड कर घट्ले चे शिल्पकार यान्नी जी खट्टे ने अमलाद ने हक्का दिला है त्याची फ्रक्ता सरकार ने अमल बजावनी करावी येवडस मिया ठिकानी सांगते आज हा निशेदात्मक पायना अरक्षनाचा आमी सरकार साथी ग आई करावे लिए ये अमितन ना विननती करते अन्ने था येनार्या कालाद येनार्या दोन मैनेत महाराश्टा तसा दबाव गटा मी निर्मान करूँ जेने करूँ जेसक कॉंग्रेस नश्नवादी सरकार उल्थून पाडला दोना जर्चावदाला तैसा हेज सरकार पन उल खलगल उडाली तुकाराम बाला सहेब माने असा हत्या करना तालेले युवकाचन आवा हे गावाच छोद घितला परन्तु तो सापडला नहीं आजिनात मोरे सुधा गाया बसलाने घरजांचा संशे बढ़ावला या मोले बाला सहेब माने यांचा फिर्यादी वरून अखेर 24 ओक्टोबर रोजी 500 पोलीस ठानात अपहरन केलाचा घटनेची नोन करना ताली आणी तपा सुरू करने तला तपा साथ संशे तसलेला आरोपी आजिनात मोरे आणी ताचा आणखीनेक साथी दारियानना पाचोड पोलीसान नी ताब्याद घ्यों अटक केलिया है आरोपी ने तुकाराम मानेची हत्या केलेची कबूली दिलिया है आरोपी चा कबूली नंतर पोलीसान नी घटना स्थली एका पडिक विहरी जवर धाव घितली तेभा पाणया तुकाराम मानेचा तरंग लेला मरूतादेह अधरो नाला ग्रामस्थाननी मरूतादेह पाहिला तेभा एकच ख़बल उडाली मरूतादेह जास्ता दिवाश विहीरी त राहिलाने पूर्ण पणे कुजला होता डोक्या वरील पूरुना केस गळाले होते, मृतदेह बाहर काटना साथी नांदर येथील तरुनानी पोलीस अन्ना मदत केली मृतदेहाचे जागे वरच बाला नगर अरोग्य केंद्राचे वैद्यक्य अधिकारी डॉक्टर मनियार यानी शवविच्छेदन केले बाला साहेब माने यानचा फिर्यादी वरून अजिनात भीमराव मोरे आणी गोरक मानी यानचा विरुधात पात्सोड पोलीस ठान्यात खुनाचा गुन्हा नोन करनाता लाहे पुधिलता पास पोलीस करता हेत शालिनी प्लस साथी सुरेश वाइभट पैठन सर्दार वल्लब भाई पटेल यानचा जयनती निमित शहरात राष्ट्रिय एकता दिवसा चे अवचित्य साधून एकता दवडीचे आयोजन करनाताले होते या मधे जलसंपदा मंत्री गिरिश महाजन आमदार सुरेश भोले जिल्ला दिकारी किशोर निम्बालकर पोलीस अधिक्षक दत्ता शिंदे यानचा सह सर्व प्रशासकी अधिकारी उत्फूर्त पने सह भागी जाले होते सकाडी पोलीस मुख्यालया पासुन गिरिश महाजन आननी हिर्वा जेंडा दाखाउन या एकता दवडला सुर्वात केरी सुमारे 8 किलोमीटर अंतर धावला नंतर परत पोलीस मुख्यालया जवर या एकता दवडचा समारोब करनाताला अनेक सामाजिक संगटनान नी देखीलिया दवड मधे सह भाग गितला होता सरदार वल्लब्भाई पटेलियांचे जन्मशताब दी 30 ओक्टोबर रोजिया सुन हा दिवस राष्ट्रिया एकता दिवसमणून साजरा करनाते तो सरदार पटेल याननी स्वातंत्र चल्वलित आनी त्यानंतर देशाची राष्ट्य एकात्मता साधन्या साथी जे योगदान दिले त्याविशे जनजागरूती निर्मान भावी या साथी ही एकता दवड आयोजित करनाताली होती असे जलसंपदा मंत्री गिरिश महाजन्यानी सांगित ले आहे आज राष्ट्री एकता दिवड आप परिणों जाठेकनी पाला जतो है और दोड़े का भारत दूड़े का भारत सर्वान नी पढून भावन रन फॉर यूनिटी जेता उल्ले कलने असा किला है कि एकते साधी दोड़ा, एकते साधी पढा अड़ी मणुना सर्वा देज बर, सकाड़ पासून सर्वास शिचकर दूड़े का तरून अस्तील अवाल उद्डा अस्ती। पढता है, धाउता है अड़ी मला वाट्टा है भुथता है, काज़ी साधी नसाव साव शालीनी प्लस सथी, सचीन गोसावी, जरगाओ अपकी पिताजी को बहुत अची तरह जानता हूं, बहुत महान इंसाम थे, उनकी मैंने सारी किताबे पड़ी है। मैं तो उनका बहुत बढ़ा फान हूं। सुबह ही मैंने उनके फोटो पर हार भी चड़ाया। फोटो? मेरे बाप तो जिन्दा है। तिलक साब जिन्दा है? तिलक? मेरे बाप का नाम रसिकलाल है। रसिकलाल? लोक माने अतिर। आपके बाप का रूट नहीं है। तो पिर नो एंट्री पर एंट्री क्यों लिए आपने। मुझे माफ कर दीजी। तेखिए आपके और सब की सुरक्षा के लिए ट्राफिक नियमों का क्रिपा करके प अपसालक सुरक्षा, जीवन रक्षा। खासगी रुगणालाया शेकडोंचा संखेने डेंग्यू सद्रुष्य रुगण उपचार घेता हेत। त्या पाईकी घाटी रुगणालाया ने आत्ता परिंत पाठवलेला 279 नमुनान पैकी 109 नमुने पॉजिटिव ठर्लेा हेत। सर्व सामान्यान कडून व्यक्त होत होती। परन्तु मनपा प्रशासनाचे हे सर्व दावे फोल्ट हरले आहेत। शहराट डेंग्यू चारुगणान मी शंभरी पार के लिया हे। आणि त्याला टार्णे हे आपले जनते चा काम है। त्याचास बोरोगर आपले जेके स्थानिक स्वारजे सहुस्ता है। नगरपले का ग्राम पंचाय पंचाय स्वमेजीन त्यासनाचे निर्मूनन करने तिकस मनत्वास लाहे। प्रिवेंशन इस बेटर देन क्यूर हे आमसे वेद्यकी असल्दा माजे हा पहला धेय अस्त। जम्ता जबूती करावी है। अधा जणगा में अधाले कलेटर लाहे उप मापुर्ण जाला है। अपले आमदार जे आएद राजवा मोड़ी तैंचा शालकान देखिल जाला है। तो दोगाना देखिल माधा जिलात चलुआ है। तो दोगाना जबूती करावी है। अधा जबूती करावी है। अधा जबूती करावी है। मच्चा दाने जोप नहीं, कि मास्कू डू रिपेलंट लाव नहीं, एसे अपन प्रशास नावर वचक ठेउता येतना ही है त्या मूले शहराची स्वच्चता नीट होत नाहीं, जागो जागी कचराची धीक साच लेले आहेत, तसे चान पाणी या मूले ही शहराच डेंग्यूने थैमान घतले आहे ये थे सत्ताधारी सुरक्षित नाहीत तर सर्व सामान्यान से काई असा प्रश्ण तैन नियावरी उपस्थित केला मुठ्या प्रमाना और देंग्यूने थैमान माध वरेले है, प्रत्तेक हॉस्पडल में ये अक्षर्ष्या रे शेंचा दुखाना मजे अप्र दधिने लुपन नम्डला आउताथ, त्या प्रध दधिने रागा लागेलेद, काल गळगाव शे राचे विद्धे उप मुठ्या बंदू, आम्नारंचे शाला प्रुशनात खरके, तसे माजी उपनगरत देख्ष प्रकाइट बावराव पाटिल, यहांना सुद्धा डेंग्यू पोजेट वालेला है, अधि दे राक्टरेजी बंगले, यहां खाजगेरू काला हम दे उप्चार गयाता है, डें प्रशाशान बेर्दर नाहीं, चुकी जा बस्टिया बस्टिल नी शेरा और देमुन जा वालेला है, त्या मादे फोगिंग मशीन, अबेट्स, जिए उस त्या कांग्दाव राये, त्या ज्या साथि एक सोतंद्र प्थक फिर्तपत का खरके, फोगिंग मशीन त्या जात मनपा प्रशासना कडून जरी डेंग्यू चा नियंत्रण बाबत उपा योजना राभवत असले सांगितले जात असले तरी शहराद जागो जागी कचरा तसे शहराद सांड पाने चा योग्या निवारा होत नसले नागरीकांचे हाल होता हेत शालीनी प्लस साथी सचीन गोसावी जरगाओ परन आपली तहान भागवने साथी चक्क एक गाय थेट पंचा समिती चा आवरात पोचले आहे अवयात ये रुत्तव नांगाओ येथी लेक गाय तहान लागले ने पाने चा शोद घेव लागली आणि तिला आवारातिल पाणयाचा बंद अवस्थेतिल नर दिसला नर बंद जरी असला दरी तिथे पाणी असल असा अंदस घेत ही गोमाता तिथून कसे पाणी काडता इलियाचा शोद घेव लागली तीची ही धरपड काही उपस्तित नागरीक कुतु हलाने बगतोते आणि तिथे उपस्तित एक नागरीक तीचा मदतिला जाउन नल सुरू करून तिला आपला ओंजलित पाणी धरून पाजू लागला या गाई ने हे पाणी पीट आपली ताहान भागवली आणि प्रशासनाला या भीशन दुशकाई परिस्तितीची जानेव करून दिली राना वनत देखिल माजे काही बांधवाहेत ते पन असेच ताहान लेले अस्तिल त्यानचा पन ताहाने कडे लक्षद्या असच काही सती सांगुन गेली असम्हनाल्यास काही वाउगठरनार नाही शालीनी प्लस साथी अमोल जाधव नाशीक जालगाव येथे सकाई पाचवास्ता पूज संत बाबा हरदास राम साहेब ब्रम्ह स्वरूप बाबा गेला राम साहेब आणी देवरी साहेब येँचा पंचाम्रुच नानाने वर्सी मोहत्सव चा कारेक्रमाला सुर्वाद करन ताली त्यानंतर सकाई साथ वाचे पासुन पाठ साहेब आणी धुनी साहेब आला सुर्वत जाली सकाई नवास्ता धुले येथिल आर्य समाज मंडा चावतीने विश्वशांती साथी यद्न्यात वैदिक पद्धतीने हवन करन ताले यावली विश्वशांती सुखसमरुद्धियाणी भरभराटी साथी प्रार्थना के लिएली विश्वशांती यद्न्यात दाहा विवाहित चोडपेननी सहभागी होत हवन केले वर्सी मोहत सवादर्म्यान सर्व सिंधी बांधव आपले व्यावसाय बंदठेऊन विविद्य समित्यान वर आपली सेवा पजावना रहेत संत कवर राम नगरातील मंदी राद गेला 15 वर्शान पासू नखंड जोत सुरुआ हे ही जोत सिंधी समाजाची इस्ट देवता जुले लाल यांचा समोर तेवता हे या जोती ची सुरुआज संत बाबा हर्दास राम साहे व्यांचा हस्ते करनाता लिया हे अनेक शहरात या जोती वरून जोत नेनातीय उन तेथे देखे लिया जोती प्रमानेच अखंड जोत तेवत्थे उना देते मला सुतला उपकृत करता हे आज चा रख्तदान मंझे हे बाबान चा चरनात दिलेले एक यद्यातली आहुती चा हे जब से होश संबाला या जब से हम इस दुनिया में आया आक नी खोली है अपसे हम बाबा के बक्त रहे चुके है बाबा के दिवान है और हमेशा ही आते रहेंगे हमारे सब प्रॉब्लम्स ये वो सब यहीं से सौल होते है शालिनी प्लस साथी सचिन गोसावी जरगाओ कॉंग्रेस जनसंगर्ष यात्रा आता सिल्लोडेते पोचलिया है या जनसंगर्ष यात्रेदर में आन मोठी जनसबा घेनाताली या सब दर में माजी मुख्यमंत्री आशोक चावान, पृत्विराज चावान आनी राजबबर यानी भाजब सरकरवर्ती खरपूस टिका के लिया है मराटवाड़ा सह संपुर्ण महाराश्रा दुषका जाहिर करणया त्या वाया मागणी सह विविधा मागणान साथी कौंग्रेस प्रदेशाध्यक्ष माजी मुख्यमंत्री आशोक राउजी चावान, यूपी कौंग्रेस प्रदेशाध्यक्ष सिने अभिनेते खासदार विधान सभेचे विरोधी पक्षने ते राधाकृष्ण विखे पाटील यांचा नेतरूत्वा खाली निगालेली जनसंगर्श यात्रा आणी जनसंपरक अभियानाचे सिल्लोड सोयगा विधान सभा मतदार संगात आगमन जाल्या हे सिल्लोड चा जिल्ला परिशद मैदान आधी जाहिर सभागेना ताली यावेई हजारोंचा संखेने लोक उपस्तित होते यावेई अमदार अब्दूल सत्तार याननी पाहुनेंचे स्वागत केले याजनसंगर्श यात्रेदर में राजबबर, माजी मुख्यमंत्री अशोक राउच जवाण आणी प्रुत्वीरत जवाण याननी भाजब सरकार्चा खरपूस्ता माचार गितला अम्चा तरेकार्ने सेंद्रा बिटकिन ला एक आउचेविक बाहनगर करने प्रकल्प केला होता है याज अरंगपाच्य पोष्ट्था प्रुत्युट्था पक्त नाथपूर अनी विदरबाश्यों मुख्यमंद्र न दुश्रा महराट दिसरता है आज मराजवादा दा मां गात्रा घलवाइथासे तर दा आउद्यों होती चैप्ला बाहए अंधाय। मां क्यों हो हैं करका ने का स्लीन गाता जीकार्वे अज्टा करें प्रचा के आउड़ी आउड़ा सुन्मा पिल्गर्ण ने के लिए। दोन कोटी होकाना रोजगार में तुम्हाना तुम्हाना ट्राष्टार राए नोटाबंदी के लिए जियेश्टी के लिए वैपारी उद्वास्त धाले, छोटी काथां दर उद्वास्त धाले, रोजन दर काम क्रेड़ार लोगांचे हतला काम रहे नहीं, बरिच्छी ग्राम अर्थवेस्ट दोन अडिस्ट थे खांचे लिए इतका मोटा अभी जानी तरका जगाता इत्यार साथ को निए इतले नहीं दोता है, ये बाल तो इसलिए मुडवाय है कि जब तक नहीं कुस्तरा रख चलाती रहेंगे, जब तक ये सरकार योदेश का और तुरदेश के लोग नहीं नहीं देंगे, और तब ये बाल हो गएगे, जिस दिन ये नामुराज सरकार सरक पर नीचे आने का काम से, ये कैसा व्यक्षी जिसने ये एहत किया है, जिसने ये प्रण किया है, और आज उसके उस झेतर में हम आए है, और मुझे इस बात का गौरव है कि मैं द अरी बार आओंगा तो शायद दो मैदान एक अठ्टे लेकर एक मैदान नुभाना पाए है, जोस्तों, इलवाई जवार्चन संधर्ष्ट ने शुरू की है, ये आपके बीच आपके मुद्दों को लेकर आपके, आपकी समस्याओं को लेकर निकले हैं, कहां ये बात कह रह आपके में किसाथ को, के दर्द को समझा जाये, कहां ये कह रहे हैं कि जिनको पीने का पानी नहीं मिलता है, उनको पानी मिले, चहां या बनाजी मुक्रिये कहेते हैं, क्या आज अक्टूबर के महिने में अगर ये सूखा है जो आज से पहले कभी नहीं देखा, मैंने सारे प्रदेश ने नहीं देखा अगर सूखा पड़ता है तो नहीं जूल में जाकर पड़ता है लेकिन दुर्भाग के हैं ना जाने कौन से गिरह के लोग सब्ता पड़ा कर बैठे हैं कि अक्टूर के अंगर यहां पर सूखा पड़ा के काली परचाई को इस प्रदेश चेहतारा पड़े दा यह ऐसी पर्ठारी जिसके जीतने के बाद में जो झानसद्विय कहते है किसान अपने धर्ज की बाद करता है तो कहते हैं यह सालिक किसान चोर है मैंने तो एकभार में पढ़ाए शाइद यही कि आप सपास का कोई संथना अब तो नाम भी में ऐसे लोगों का भूल जाता और नाम लेना भी नहीं चाहता और खासकर अपने में अब ऐसे लोग जो किसान के लिए इस तरह की भाशा का इस्तमाल करें आप उनसे कोई उम्मीद नहीं कर सकते शालीनी प्लस साथी शाम ठाकूर सिलोड सद्या देशातील एक घटसपोट चर्चेचा विशे ठरलाए आत्ता परिंतचा सर्वात महागडा ठरलेला घटसपोटान पई की हे एक प्रकरन आहे पावयात आर रिपोर्ट राजीव मोदी आणी मोनीका गरवार एयांचा घटसपोटाचा अर्ज अहमदा बाच्या कवटुम्बिक नायालाए न स्विकारला है राजीव मोनीका या दामपत्याला 17 वर्षन चा एक मुलगा हिया है गेला 27 वर्षन पासुन त्यांचा वैवाहिक जीवन शान्त तेना सुरू होता परन्तु आता मात्र त्यांचा नात भंगलाए दोगाननी परसपर सम्मतीने हा निर्णै घितला है पन ट्यांचा हा खासगीविशे चभाट्यावर आला तो पोटकी पोटी दिलेला रखमे मुले राजीव आणी मोनीका याननी एकोणी शे 29 साली विवाहा केला होता तीस आउगस्ट रोजी मोनीकान अपल्या पती वर प्रतारणा आणी मारहानीचा आरोप केला होता मोनीकान याची तकरार पोलीसात ही नोंदवली होती यान अंतर त्यांसा नात आणखिनाच बिनसल आणी या दो घंनी परस पर सम्मतीन घटस फोटाचा निरने घितला या घटस फोटा साथी राजीव मोनीकाला 200 करोड रुपय पोट गी पोटी देना रहे तर्या प्रकरनात मूलाची जबाबदारी वडलान कडे राहिल ब्यूरो रिपोर्ट शालीनी प्लस मुंबई नाशिक ग्रामिन पोलीस आणी येवला शहर पोलीस येंचा वतीने सरदार वल्लब भाई पटेल येंचा 143 व्या जहनतीनी मित राष्ट्रिय एकता दवड से आयोजन करने ताले होते यावेई S&D कॉलेज बाभुल गाव येथून कुरुशियोत्पन्ना बाजर समिती येवला परियंत अशिप 5 किलोमीटर राष्ट्रिय एकता दवड संपन्न जहली यावेई प्रांताधिकारी भीमराश्दराड येंनी हिर्वाकंदिल दाखवताच एकता दवड ला प्रारंब जहला राष्ट्रिय एकता दवड मधे सहभागी सर्वस परधकान नाशिक ग्रामेन पोलिस दलाचा वतीने प्रमान पत्र देना ताले आहे यावेई पोलिस निरिक्षक नाना सहेब नागदरे, सहायक पोलिस निरिक्षक संधीप पाटिल, मानिक राव शिंदे, मुख्याधिकारी, संगीता नांदूरकर, चंद्रकांद निर्मल, संभर्जी पवार, आधी उपस्थित होते इसेंडी कॉलेज ते मारकेंट आड़ परे दासावाच किलुमीटर अलहोँ राव राची एक उता दोड भिकलिया है या मदे शेरात ले सरवा कॉलेज, मुक्ता लन कॉलेज देशेंडियानी सरवा कॉलेज आनि ग्रामिन भागाती सरवा कॉलेज यहनी मुलानी सरवा खतलेला है। अनि ग्रामिन भागाती सरवा कॉलेज देशा खतलेला है। शालिनी प्लस साथी संतोष बटाव ये उला धन्गर आरक्षण अबाबत सरकार्चे फस्वे धोरन धन्गर समाजेतील महिलांचा आरोप तोला पुरत केले आनोखे अंदोलन प्रेम्य प्रकर्नातुन तरुनाचे आपहरन करून केले हच्चा पैठन मदिल धक्का दाये घटना आनी ठीट ठीकाने सरदार वल्लब बैपटेली आंची जयन्ची उत्साहात साजरी तुरतास बात्मी पत्र मदे वेल धाले इते स्थामनेची ताजा आपडेट आनी गडामोडिन साथी पाहत्रा शालीनी प्लस प्रतिभींब वास्ता उतेचा नमस्कार